नमस्कार दोस्तों हमारी यूटूब चैनल क्रेजी इंडिया पर आपका हार्दिक स्वाकत है आज मैं आपके लिए एक महत्यपूंग टोपिक लेकर आया हूँ आपको सुवस्थ बनाने के विशे में आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विशे में लगतार साथ दि जैसी समस्याएं भी दस तक दे चुटी हैं इन सब बीमारियों से बचने के लिए हमें खुद का विशेष ख्याल रखना हो पड़ेगा ऐसे में खजूर का सेवन करना हमारी सरीर के लिए एक रामबा ओस्दी साबित हो सकता है लगतार साथ दिनों तक खा लिजे सिरफ दो तो आप देखेंगे अपने सरीर में चमतकारी बदल तो आईए दोस्तों जानते हैं खजूर खाने के चमतकारी फाइदों के बारे में कबज की समस्या खतम करें दूद में खजूर डालकर पीने से कबज की समस्या दूर हो जाते हैं और पाचंतन तरवी ठीक रहता है इसके लावगँ खजूर में आईरन होता है जो हमें एनमिय जैसे बेमारी से दूर रहने में मदद करता है दूद और खजूर में कैलसन खजूर का सेवन करना बहुत अधिक वाइदेमंद होता है क्योंकि इसमें मौझूद गुलकोज और फ्रेक्टोज सरीर के रोग प्रतुर्दक समता को बढ़ाने में बहुत अधिक कारग हैं और बीमारियों से सरीर को लड़ने की ताकत देते हैं सरीर की उर्जा बढ़ाएं खजूर खाने से सरीर को भरपूर उर्जा मिलती हैं इसमें मौझूद प्राकृतिक सरक्रा सरीर में ततकालिक उर्जा को बढ़ावा देने में मदद करती हैं आईरन की कमी को पूरा करें खजूर में अच्छी मातरा में आईरन बाय जाता है जो लोग अधिक थकान या कमजोरी महसूस करते हैं उनमें आईरन की कमी होती है अताए उन्हें दिन में तीन से चार खजूर का सेवन जरूर करना चाहिए हडियों को मजबूत बनाएं खजूर में मौजूद सिलेनियम और मेगनीज कौपर जैसे मिनल हमारी हडियों को मजबूत बनाने में मदद करते हैं अताए खजूर के सेवन से आप अपनी हडियों को मजबूत बना सकते हैं और जोड़ों के दर्द से चुटकारा पास्क दिये संकर्मन से बचाएं आजकल के परदूशन युगत वातावण में बाहर निकलने पर हमें बहुत से धूल के टाणों का सामना करना बड़ता है जिससे हमारा सरीर संकर्मित हो जाता है यह संकर्मन सरीर में फैल कर कई बिमारियों को चर्म देता है लेकिन जो लोग रोजाना खजूर खाते हैं वो इस संकर्मन से काफी हद तक बचे रहते हैं कबच से रहात दिलाए खजूर को रात पर पानी में बिगो कर सुबे खाली पेट खाना बहुत फायदेबंद होता है इस से कबच से रहात मिलती है खजूर खाने से पेट असानी से साफ होता है लगतार दो तिन दिन इसका इस्तमाल करने से कबच की समस्या खतम हो जाती है पौरूश सक्ति बढ़ाए खजूर को रात बर दूद में भीको कर अगले दिन सुबह के वक्त खाने से पुर्सों में पौरूश सक्ति बढ़ती है खासकर बकरी के दूद में खजूर को भीको कर खाने से पुर्सों को बहुत अधिक फाइदा मिलता है बक्री का दूद ना मिले तो आप सधान दूद का इस्तमाल भी कर सकते हैं वजन बढ़ाए अगर आप भी सरीर से बहुत कमजोर या दुबले पतले हैं तो खजूर का सेवन करना सुरू करतीजिए जो लोग सरीर से बहुत कमजोर या फिर दुबले पतले होते हैं उन्हें दिन में कम से कम तीन खजूर खाने चाहिए खजूर का मिठबन और इसमें मौजूद प्रोटीन की भारी मातरा सरीर के वजन को बढ़ाने में बहुत अदिक मदद करते हैं दोस्तों आप भी खजूर का सेवन करके इस से होने वाले फायदों को उठा सकती हैं पर दोस्तों खजूर के सेवन में एक साफधानी भी हैं जिसका आपको पाल्ण करना है जो भी मदुमेरोगी है या डाइबटीच का सिकार है उसको खजूर का सेवन नहीं करना चाहिए तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छे लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वडियो को लाइक बशियर करना ना भूले इसके साथ साथ आप हमारी सुटूप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबर्दस टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखने बना सकते हैं और सुखने जीवन जी सकते हैं धन्यवा दोस्तों